बिस्मिलाइर्वामानी रॉहीम अस्सलाम अलेकूम आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल यूज जिमपोटिट आइटम और मैं हूँ वेसरजा यहाँ मेरे सामने लाट देख रहे हैं एचेच चार के नाम से बंडल आते हैं अमरीकन गर समान है डायरेक की पेकिंग है और ठीके यह डायरेक के बंडल है बड़े बंडल है गर समान के ठीके ठंडा गरम मिक्स के नाम से यह स्टोग आता है लेकिन ठंडा माल इसमें नदर आ रहाता जादा बाकी देके बंडल हो न जो गर में इस्तेमाल होने की होती है वो सब आपको इसके अंदर मिलेंगी जाली परदा हो गया ठीके इसके लाबा बेडशीट हो गई तो लास्टिक चादर हो गई बहुत सारी चीज़े इसके अंदर आपको मिक्स आपको मिलेंगी ठीके ठंडा करम माल मिक्स है लेकिन ठंड का यह बड़ा बंडल बनेगा आपका यह देखे 1123 पाउंड अगर आप 70 रुपे पाउंड के हिसाब से अगर इसको कंवर्ड लगाएंगे तो यह तक्रीबन 70-75 रादार का बंडल बनता है और अगर केजी में आप इसाब लगा ले तो यह 154 रुपे पर केजी पढ़ रहा है आपको और बंडल का जो वज़न है तक्रीबन 5.500 किलो का बंडल बनेगा ठीक है तो माल देख लें बेतरीन माल है चमक वाल है ताजा कंटिनर से उत्रावा माल है और डाइरेक्ट जोन की पेकिंग नहीं है यह डाइरेक्ट अमरीका की पेकिंग है यह चेक कर ले ठीक है बगेरा भी मुझे नजर आ रहा था ठीक है तो यह सारी चीदे भी मिलेंगी और अमरीकन माल है तो अमरीकन माल जो है वैसे साफ सुत्रा ही माल निकलता है बाकी देखे बार से भी साफ सुत्रा नजर आ रहा है बाकी देखे बंडल होगा वो नसीब आपका होगा ठीक है और और मैंने आपको इसमें चीजे बता दी हैं, गर में इस्तेमाल होने से रिलेटिव जितनी भी चीजे होंगी, वो सब इसके अंदर आपको मिलेंगी, तक्या कवर भी हो सकता है, इसमें निकले तोलिया है, हाथ के रुमाल वगेरा हो गए, बाकी परदा, बेटशी, चादर, ग अड़िया हो गया होगा, ALLAH हाफिज